सबी भक्तों को जैश्री राम बोलिए बाला जी महराज की जैए कई बार भक्त कहते हैं कि प्रभु हमारे घर में सदैफ कलेश रहता है दुख रहता है बिमारिय रहती है बड़े परिशान रहते हैं तो आज पाला जी महराज की कृपा से उनके लिए एक अचूक उपाए लेके आया हैं यदि आप ये उपाए तालिस दिन बड़ी भाव, श्रद्दा और विश्वास के साथ करते हैं तो यकीन मानिये मेरा विश्वास है आपके घर में सदै मंगल ही मंगल कारिय होते रहेंगे और अमंगल वहां से सदैव दूर हो जाएंगे चूपाई है कवन सो काज कठिन चक माही जो नहीं होई तात तुम पाई यह चूपाई हनुमान जी को संबोधित की गई है तुलसी दास जी जो अरा रचित है इसमें लिखा है कि प्रभू संसार का ऐसा कोई कारिय नहीं है जो आप नहीं कर सकते इस संसार में बड़े से बड़ा कटिन से कटिन कारिये आप कर सकते हैं जो कोई और नहीं कर सकता आपने करना क्या है प्राते काल उटके अमरित मेले अपने मंदिर में देशी की का एक दीपक प्रजिलित करना है हनुमान जी के सामने सबसे पहले हनुमान 40 का पाठ करना है तत पस्चात आपने एक जल लेना है गिलास के अंदर और साथ में लेना है मिश्री के कुछ दाने और आपने जाप करना है कवन सोकाज कठिल जगमाही जो नहीं होई तात तुम पाई इस चुपाई का आपने 108 बार जाप करना है और प्रती जाप आपने एक दाना मिश्री का उस जल में अरपित कर देना है जब ये जाप समाप्त हो जाएगा तो आपने बालाजी महराज के आगे माथा टेकना है और इस जल का छिड़काव अपने पूरे घर में करना है और अपने घर के समिश अदस्से को चरनामरित रूप में ये जल परशाद रूप में ग्रहन करना है यकीन मानिये यदि आप ये उपाएं एक तालीस दिन भाव से श्रद्दा से और विश्वास से करते हैं तो आपके घर में मंगल कारिया होने फ्रारंभ हो जाएंगे और अमंगल सदैव दूर रहेंगे एक परेम से बोलिए बालाजी महराज की जै बोली जै श्रीश